आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सिंपल और आसान पैंट डिज़ाइन जो अभी काफ़ी Fashion में है। इसे आप टी शर्ट या कुर्ती के साथ ट्राई कर सकते हैं। RR fashion point पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस पैंट डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने 2 मीटर फ्लेक्स कॉटन कपड़ा यूज़ किया है। पहले इस पूरे कपड़े को इस तरीके से लंबाई में फोल्ड करें और उसके बाद इसे चौड़ाई में फोल्ड करना है। चौड़ाई में हमें हिप मेज़रमेंट के हिसाब से फोल्डिंग करनी है। अब देखिए, जो भी हिप मेज़रमेंट है यहाँ मैंने 40 साइज़ के लिए बनाया है, तो 40 का हम चौथा भाग करेंगे और उसमें 4.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे, मतलब टोटल 14.5 इंच तक मैंने इसे फोल्ड किया है। देखिए, एक बार मैं इसे मेज़रमेंट करके बताती हूँ। यहाँ मैंने 14.5 इंच तक इसकी फोल्डिंग की हुई है। अब जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे निकाल दें। अब हम पैंट की कटिंग करेंगे। यहाँ पैंट की मोरी में मैं इलास्टिक लगाऊंगी। देखिए, यहाँ पर मैंने 1.25 इंच चौड़ा इलास्टिक लिया है। अब जितनी चौड़ाई इलास्टिक की है पहले मोरी पर उतना छोड़ दें। देखिए, यहाँ मैंने 1.25 इंच पे निशान लगाया है। इस निशान को बिल्कुल सीधा कर दें। अब इस निशान के बाद जितनी पैंट की लंबाई चाहिए उसके हिसाब से हमें मेज़रमेंट लेनी है। यहाँ पर मुझे पैंट की जो लंबाई है वो 38 इंच चाहिए। यहाँ आधा इंच कम है, आधा इंच सिलाई में जाएगा, मतलब टोटल 1 इंच कम है यहाँ पर कपड़ा, तो 1 इंच का हम ऊपर इलास्टिक लगा देंगे। अब देखिए, जब हम क्रॉच का निशान लगाएंगे तो ये ध्यान रखना है कि 1 इंच का ऊपर इलास्टिक भी आएगा। तो देखिए, मेज़र टेप को जैसे मैंने रखा है इस तरीके से 1 इंच ऊपर की तरफ रखें। क्रॉच की लंबाई हम 12.5 इंच पे निशान लगाएंगे। हिप मेज़रमेंट का चौथा भाग करके उसमें 2.5 इंच एक्स्ट्रा लिया है। अब इस निशान को 2.5 इंच अंदर की तरफ ले लें। अब इस निशान को हम ऊपर की तरफ इस तरीके से सीधा करेंगे और यहाँ पर क्रॉच का शेप देंगे। इस तरीके से गोलाई में इसका शेप देना है। अब देखिए, यहाँ मोरी पर मुझे इलास्टिक लगाना है, तो इलास्टिक के लिए जितनी हमें तैयार मोरी चाहिए, यहाँ मुझे टोटल 11 इंच तैयार मोरी चाहिए, तो उसका हम आधा करेंगे और उसमें 3.5 से 4 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ मैंने 9 इंच पे निशान लगाया है। अब क्रॉच से लेके इस मोरी के निशान तक इसको इस तरीके से मिला लें और पैंट का शेप दे दें।
अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद यहाँ जो मोरी की तरफ बंद वाला कपड़ा है उसे भी कट करके अलग कर लें। पूरी कटिंग हो चुकी है। अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। देखिए ये मेरी ओवरलॉक मशीन है। यहाँ मोरी के लिए जो मैंने इलास्टिक लिया है वो करीब 12 इंच है, क्योंकि सिलाई में भी जाएगा। अब देखिए मोरी का जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है दोनों को इस तरीके से मिलाएं। इलास्टिक और कपड़े की किनारी को अच्छे से मिलाते हुए अब हम इलास्टिक को खींचते जाएंगे और यहाँ दोनों को एक साथ ओवरलॉक करेंगे। अगर आपके पास ओवरलॉक मशीन अवेलेबल नहीं है तो आप ये मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं। जैसे हम कमर पर इलास्टिक लगाते हैं वैसे ही सिंगल फोल्डिंग करके इलास्टिक और कपड़े को हमें एक साथ जोड़ना है। देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से ओवरलॉक करके दोनों को फिक्स कर लिया है। अब पैंट के दूसरे साइड भी सेम हम मोरी पर इस तरीके से इलास्टिक लगाकर दोनों को साथ में जोड़ देंगे। देखिए इस तरीके से हल्के से गैदर्स बनेंगे। अब हम सुइंग मशीन पे आ जाते हैं। अब देखिए इस इलास्टिक को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। अब यहाँ भी इलास्टिक को अच्छे से खींचें और कपड़े को भी बिल्कुल सीधा रखें और यहाँ सिलाई करके इस तरीके से मोरी को तैयार करें। यहाँ इलास्टिक और कपड़े को मैंने पहले ही ओवरलॉक करके दोनों को जोड़ा है, तो यहाँ इलास्टिक के ऊपर दूसरी सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए इस तरीके से हमें मोरी को तैयार करना है। ये पैंट अभी काफ़ी Fashion में है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे बुटीक का कलेक्शन परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें। पैंट की जो दूसरी साइड की मोरी है उसे भी मैंने इस तरीके से सिलाई करके और तैयार कर लिया है। अब हम दोनों मोरी को आमने सामने रखेंगे, जो सीधा साइड है वो अंदर की तरफ रखें। अब हम यहाँ पर क्रॉच को बंद करेंगे। पैंट के दोनों साइड के कपड़ों को अच्छे से मिलाएं और इस तरीके से क्रॉच को सिलाई लगाकर और बंद करें। दोनों तरफ की क्रॉच को हम इस तरीके से बंद कर लेंगे। अब हमें मोरी को बंद करना है।
मोरी हमें 5.5 इंच तैयार रखनी है, फोल्डिंग के बाद 5.5 इंच। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पर हम 5.5 इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से मोरी को बंद करेंगे। एक तरफ की मोरी से लेके क्रॉच को भी बंद करते हुए और दूसरी साइड की मोरी तक हम इस तरीके से सिलाई लगा के और इस पैंट को तैयार करेंगे। अब हमें पैंट में इलास्टिक लगाना है। अब हमें यहाँ इलास्टिक लगाना है और इलास्टिक से 1 इंच पैंट की लंबाई भी बढ़ानी है। इसके लिए मैंने ये 4 इंच चौड़ी पट्टी ली है। अब देखिए इसकी लंबाई हम इस तरीके से मेज़र करेंगे। जितनी भी ये कमर की साइज़ का कपड़ा है उसको इस तरीके से डबल कर लें, उतनी साइज़ की हम ये लंबी पट्टी लेंगे। अब इसे यहाँ से सिलाई करके और बंद कर लें। अब हम इस पट्टी को यहाँ पर पहले इस पैंट के साथ जोड़ेंगे। जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से पैंट के उल्टे साइड में इस पट्टी को सेट करें। अब हम सिलाई करके इन दोनों को जोड़ेंगे। पूरी गोलाई में हमें इसे सिलाई लगा के और इस तरीके से जोड़ देना है। अब हम यहाँ इलास्टिक लगाएंगे। 28 इंच की कमर के लिए मैंने यहाँ 25 इंच लंबा इलास्टिक लिया है। इलास्टिक को इस तरीके से गोलाई में यहाँ सिलाई करके और जोड़ दें। यहाँ इलास्टिक पर 3 से 4 सिलाइयाँ करें तो ये अच्छे से मजबूती से फिक्स हो जाएगा। अब इस पूरे इलास्टिक को हम यहाँ कमर पर लगाएंगे। इस कपड़े से इस इलास्टिक को इस तरीके से कवर करें और जहाँ तक जॉइंट है वहाँ पर ही हमें सिलाई करनी है और इस तरीके से हमें पैंट की 1 इंच लंबाई भी बढ़ानी है। अब इस कपड़े पर बिल्कुल किनारी पर सिलाई करें। ध्यान रखें कि सिलाई इलास्टिक के ऊपर नहीं आनी चाहिए।
पूरी कमर पर हम इस तरीके से इलास्टिक को कपड़े से कवर करते जाएंगे और पूरे में इलास्टिक लगाएंगे। एक साइड से इलास्टिक को इस तरीके से खींचते जाएं और दूसरी तरफ से इलास्टिक को सिलाई करके और अंदर दबाते जाएं। देखिए पूरी कमर पर इलास्टिक लग चुका है। अब इस तरीके से कपड़े को और इलास्टिक को एक साथ खींच के पूरे में कपड़ा बराबर कर लें। अब इलास्टिक पहनने के बाद अंदर घूमे नहीं, इसलिए हम इलास्टिक के ऊपर एक और सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ बिल्कुल बीच में इस तरीके से मशीन से यहाँ पर हम सिलाई करके और इसे फिक्स करेंगे। कपड़े को और इलास्टिक को एक साथ खींचें और इस तरीके से दूसरी सिलाई लगाकर पूरी पैंट को कंप्लीट करें। ये पैंट आप टॉप या कुर्ती दोनों के साथ वेयर कर सकते हैं। ये अभी काफ़ी Fashion में है। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये पैंट डिज़ाइन कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you watching for this video.